अस्सलाम वालेकुम and welcome to Scholarship Guide for You. इस वीडियो में हम जिस scholarship का एप्लीकेशन procedure देखेंगे वो है CHULABHORN GRADUATE INSTITUTE SCHOLARSHIP for 2021। ये scholarship HEC की तरफ से अनाउंस की गई है, तो इसके लिए अप्लाई भी आप HEC के थ्रू ही करेंगे और HEC ही कैंडिडेट्स नॉमिनेट करेगा। तो चलें इसके बेनिफिट्स और एप्लीकेशन procedure देख लेते हैं। तो आप HEC की वेबसाइट पर आएंगे, लेटेस्ट अनाउंसमेंट्स में आएंगे और CHULABHORN GRADUATE INSTITUTE SCHOLARSHIP 2021 पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप CGI scholarship के इंट्रोडक्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे बताया गया कि पाकिस्तान और AJK के नेशनल्स इस scholarship के लिए एलिजिबल हैं। ये मास्टर्स प्रोग्राम के लिए scholarship ऑफ़र की जा रही है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया गया कि आपकी एज थर्टी ईयर्स होनी चाहिए थर्टीएथ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक। उसके अलावा important पॉइंट है वो ये कि आपके पास लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी प्रेफरेबली आइल्ट्स और टॉफल में होनी चाहिए। अगर आपके पास इन दोनों में से कोई एक सर्टिफिकेट है तो आप बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट होंगे scholarship को विन करने के लिए। फील्ड्स ऑफ स्टडी यहाँ पे बताई गई हैं। उसके अलावा बताया गया है कि सिक्स वीक्स के लिए आपको रिफ्रेशर कोर्स करवाया जाएगा जून 2021 में। उसके बाद दो साल के लिए मास्टर्स डिग्री की scholarship आपको ऑफ़र की जाएगी और आपकी प्रोग्रेस हर साल रिव्यू की जाएगी। और ये जो प्रोग्राम है ये अगस्त 2021 में स्टार्ट होगा। अब हम एप्लीकेशन procedure देख लेते हैं। एप्लीकेशन procedure में आपको CGI के एप्लीकेशन फॉर्म और मेडिकल हिस्ट्री रिपोर्ट फॉर्म दिए गए हैं, ये आप यहाँ क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये हम बाद में देखेंगे। हम पहले HEC की एप्लीकेशन का procedure देख लेते हैं। HEC के E-portal पे आप अप्लाई करेंगे और उससे पहले आप HEC के अकाउंट नंबर जो यहाँ दिया गया है इसमें आप तीन सौ रुपये जमा करवाएंगे और डिपॉजिट स्लिप आपको एप्लीकेशन के टाइम पे अपलोड करनी होगी, वो भी अभी हम देखेंगे। अभी हम डॉक्यूमेंट्स की डिटेल देख लेते हैं जो इस एप्लीकेशन के लिए आपको रिक्वायर्ड होंगे। जब आप इस scholarship के लिए नॉमिनेट होंगे तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स HEC को प्रोवाइड करने होंगे और ये आप दो सेट्स में प्रोवाइड करेंगे, लेकिन अभी एप्लीकेशन के टाइम पे इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। HEC ने आपको बताया है कि आप थर्टी फर्स्ट अगस्त तक इन डॉक्यूमेंट्स को बनवा लें। ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं HEC की तरफ से, ये आप पढ़ लें एप्लीकेशन फिल करने से पहले। अभी मैं आपको अपनी एप्लीकेशन दिखाता हूँ जिसमें मैं HEC की तरफ से दो scholarships के लिए नॉमिनेट हुआ था। जो लिंक आपको एप्लीकेशन procedure में दिया गया है आप उसको ओपन कर लें तो आप साइन इन की विंडो में आ जाएंगे। यहाँ पे आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड एंटर करके साइन इन कर लें। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया तो Register कर दें, और Register कैसे करना है उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है, लिंक ऊपर शो हो रहा होगा और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। ये मेरी एप्लीकेशंस हैं जिनमें मैं HEC के थ्रू नॉमिनेट हुआ हूँ और इसके अलावा ये डिग्री अटेस्टेशन की एक एप्लीकेशन है। जब मैं इस scholarship के लिए नॉमिनेट हुआ था तो मैंने अपनी डिग्री अटेस्ट करवाई थी। अभी हम एप्लीकेशन का procedure देख लेते हैं। उसके लिए आप स्कॉलरशिप एंड ग्रांट्स में आएंगे और लर्निंग अपॉर्चुनिटी अब्रॉड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे।
यहाँ से scholarship सेलेक्ट करेंगे, प्रोग्राम अप्लाइंग फॉर में मास्टर सेलेक्ट कर दें। डिसिप्लिन आप इंट्रोडक्शन में जाके फील्ड ऑफ स्टडी से चेक कर लें, जो भी आपको ऑफर हो रहा है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसी के रेलेवेंट आप सब्जेक्ट ऑफ स्टडी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगर आपने जो डॉक्यूमेंट जो हमने अभी देखने हैं CGI scholarship के, वो आपने फिल कर लिए हैं तो आप यस कर दें, और अगर आप कोई और HEC की scholarship नहीं ले रहे तो यहाँ पे यस करके नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो आप न्यू विंडो पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप फॉरेन कंट्री में जिस कंट्री की scholarship सेलेक्ट कर रहे हैं वही आपके सामने आ जाएगी, आप उसे सिलेक्ट कर लें। उसके अलावा अगर आप यूनिवर्सिटी आपको आइडिया नहीं है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं कि आपने यूनिवर्सिटी कैसे सर्च करनी है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूँगा और आप ऊपर भी आप देख सकते हैं। डिपार्टमेंट में जो जिस डिपार्टमेंट में भी आप scholarship के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी के, वो सेलेक्ट कर लें। अपनी ईमेल बता दें जिस पे आपको HEC contact करेगी। मुझे भी ईमेल पे ही उन्होंने कांटेक्ट किया था। उसके अलावा आप अपना टेलीफोन नंबर बताना चाह रहे हैं तो वो भी बता दें। और उसी वीडियो में आपको यूनिवर्सिटी की रैंकिंग भी पता चल जाएगी। और यूनेस्को यूनिवर्सिटी लिस्ट आप गूगल पे सर्च करें तो आपको एक पीडीएफ मिलेगी, उसमें वो सारी universities आ जाती हैं। आप चेक कर लें कि क्या वो यूनिवर्सिटी उस लिस्ट में है या नहीं जिसमें आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। रिसर्च प्रपोजल और स्टेटमेंट ऑफ पर्पस वैसे तो Scholarships के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं scholarship विन करने के लिए, लेकिन HEC की तरफ से अगर आप नॉमिनेट होते हैं तो ये इतने ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे। फिर भी आपको बताना होगा कि आपका रिसर्च प्रपोजल क्या है और स्टेटमेंट ऑफ पर्पस क्या है। रिसर्च प्रपोजल में आप जिस चीज़ पे भी रिसर्च करना चाह रहे हैं उसका एब्स्ट्रैक्ट लिख देंगे और स्टेटमेंट ऑफ पर्पस में आप अपनी स्किल्स हाईलाइट कर दें और आपने ये scholarship क्यों सिलेक्ट की उसकी रीज़न बता दें, कंट्री का कल्चर बता दें, उसकी टेक्नोलॉजी बता दें, वहाँ का एजुकेशन सिस्टम आप उससे इंस्पायर्ड हैं, ऐसा कुछ लिख दें। ये सब फिल करने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट आप एप्लीकेशन डिटेल्स की टैब में आ जाएंगे। यहाँ पे अगर आपको कोई एकेडमिक डिस्टिंक्शंस मिली हैं तो वो आप ऐड कर दें। अपनी प्रोफेशनल डिग्री का रिकॉर्ड ऐड करेंगे। अगर कोई आपको पहले से scholarship मिली है, पहले भी scholarship मिल चुकी है तो वो आप यहाँ लिखेंगे। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सेक्शन में आपको कोई सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे मैंडेटरी है scholarship के लिए कि आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट हो आइल्ट्स या टॉफल का। इसके बाद आप अंडरटेकिंग के टैब में आ जाएंगे। यहाँ पे आपको डिपॉजिट स्लिप का नंबर एंटर करना पड़ेगा, डेट, बैंक नेम, अमाउंट जो 300 आपने जमा करवाई होगी और ब्रांच कोड आपको एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद आप अंडरटेकिंग पे टिक करेंगे और डिपॉजिट स्लिप की स्कैन कॉपी अपलोड कर देंगे। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी।
अब हम CGI के डॉक्यूमेंट्स देख लेते हैं। तो उसी तरह आप एप्लीकेशन procedure पे आ जाएँ HEC की वेबसाइट पे। पहले हम मेडिकल हिस्ट्री फॉर्म देख लेते हैं। ये जो फॉर्म है इसमें इतने ज़्यादा टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना टाइम इस scholarship की प्रोसेसिंग में लग रहा है आपको मेडिकल दोबारा से करवाना पड़ेगा, क्योंकि ये नॉर्मली छः महीने के लिए वैलिड होता है। I think ये एक्सपायर हो जाएगा, तो आपको इतनी ज़्यादा टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है। आप ये एक फॉर्म फिल करवा के किसी डॉक्टर से तो आप सबमिट करवा सकते हैं। इसके बाद हम एप्लीकेशन फॉर्म पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप अपनी पिक्चर लगाएंगे, फील्ड ऑफ स्टडी सेलेक्ट करेंगे, पर्सनल डेटा बताएंगे, मेलिंग एड्रेस बताएंगे, एजुकेशन का रिकॉर्ड देंगे, एम्प्लॉयमेंट का रिकॉर्ड देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे बताएंगे कि scholarship से आप क्या सीखेंगे और उससे आपके कंट्री को क्या फ़ायदा होगा। आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप जो लर्न करने जा रहे हैं scholarship के थ्रू, उससे आप अपने लिए और अपने कंट्री के लिए क्या सोच रहे हैं कि क्या फ़ायदा होगा उसको। यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बताएंगे और उसकी डिटेल्स देंगे। तो ये scholarship के लिए सेक्शन मैंडेटरी है। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स जो आपने इसके साथ एप्लीकेशन के लगाने हैं उनको टिक करेंगे और एट द एंड सिग्नेचर करके डेट मेंशन कर देंगे। तो इस तरह आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगी। I hope आपको एप्लीकेशन procedure समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है इंटरव्यू या टेस्ट से रिलेटेड तो वो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।